Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So आज मैं आपके लिए sociology का थर्ड chapter लेकर आई हूँ, जो कि बहुत इजी है। इजी इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो भी बात कही है, जो भी टॉपिक्स हैं, बहुत ही easyway में है और देन वो हमारे जो डेली लाइफ में जो जो वर्ड्स यूज़ होते हैं उन पर रिलेटेड है, तो आपको ये समझने में बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो है टॉपिक है सामाजिक संस्थाओं को समझना। बेसिकली सामाजिक संस्था होती क्या है? सामाजिक संस्था ऐसे सामाजिक संस्था जो समाज से नहीं, मतलब कि हमारे जो घर परिवार उसको भी इंक्लूड करते हुए सामाजिक संस्थाओं को समझने की बात की गई है इस chapter में। तो मैं स्टार्ट करती हूँ। सामाजिक संस्था किसे कहते हैं? सामाजिक संस्था किसे कहते हैं? सामाजिक सामाजिक संस्थाओं को सामाजिक मानकों, आस्थाओं, मूल्य और समाज की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निर्मित संबंधों की भूमिका की जटिलता निभाने के रूप में देखा जाता है। तो इसमें बेसिकली कहा गया है कि समाज में कुछ हितों को ध्यान में रखते हुए कुछ जागरूक या फिर शिक्षित लोगों का एक संगठन बनाया जाता है, जिसके द्वारा वो जो अव, जो आवश्यकता, जिनको आवश्यकताएँ होती हैं, जिनको आवश्यकता होती है किसी कार्य में, मतलब किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है, तो वह लोग उनकी हेल्प करते हैं। तो उन्हीं को हम सामाजिक संस्था का दान दे सकते हैं। तो हमारा सेकंड टॉपिक है है महत्वपूर्ण सामाजिक संस्थाएँ हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण सामाजिक संस्थाएँ हैं जिसमें है अनौपचारिक और औपचारिक। अनौपचारिक में आता है हमारा परिवार, विवाह और नातेदारी। अनौपचारिक में मतलब कि जो अनौपचारिक विवाह होता है जिसको हम बहुत अच्छे से जानते हैं, और औपचारिक जिनको हम नहीं जानते, मीन्स इतना हमारा खास रिलेशन नहीं है उनके साथ, इसीलिए अनौपचारिक में परिवार, विवाह और नातेदारी आएगा, और औपचारिक में हमारा कानून, शिक्षा एक्सेट्रा और भी आएगा। सो, हमारा अब हम easyway में हम संस्थाओं को समझेंगे कि संस्था उसे कहा जाता है जो स्थापित या कम से कम कानून या प्रथा द्वारा स्वीकृत नियमों के अनुसार कार्य करती है। यानी कि संस्था उसे कहेंगे जिसको एक अथॉरिटी द्वारा बनाया जाता है और वो अपने कम से कम कानूनों के द्वारा, कम से कम कानूनों द्वारा या फिर प्रथाओं द्वारा स्वीकृत नियमों के अनुसार कार्य करती है कि इस इस कानून, कम से कम कानून के द्वारा तुम लोगों की हेल्प करो, इसके अनुसार वो कार्य करती है। उसके निर्मित तथा निरंतर कार्यचालन को इन नियमों नियमों काम जाने के बिना समझा नहीं जा सकता। यानी कि अगर इनके नियमों और कानून को या फिर इनके कार्यचालन को समझना होगा तो इनके नियमों को भी हमें पढ़ना होगा। संस्थाएँ व्यक्ति को प्रतिबंध लगाती हैं, साथ ही ये व्यक्ति को अवसर भी प्रदान करती हैं। यानी कि ये कह रहे हैं कि जो ये संस्थाएँ होती हैं वो व्यक्ति पर प्रतिबंध भी लगाती हैं, रोक भी लगाती हैं कि क्या तुम्हारे लिए सही है, क्या तुम्हारे लिए गलत है। और ऊपर से वो सहयोग भी, जैसे कि कोई भी मतलब कि जिसको फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं होती, जिसको आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती, उनको आर्थिक स्थिति मतलब कि उनको वो जो भी उनकी ज़रूरत होती है उनको वो देती है। जिसको शिक्षा से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है वो उन्हें प्रोवाइड करती हैं, स्टेशनरी या फिर खाना एक्सेट्रा, ये सब उनकी मदद करते हैं। तो सामाजिक संस्था सामाजिक ज़रूरतों को पूरे करने के लिए विद्यमान होती है, यानी कि सामाजिक संस्थाएँ होती है, समाज में जो भी ज़रूरत होती है, किसी के पास भी जो भी कमी होती है, उनकी ज़रूरत को पूरा करने के हित के लिए ही बनाई जाती है, उसके लिए ये विद्यमान होती है। सो, अब है हमारा मूल परिवार को औद्योगिक समाज की आवश्यकता पूरी करने वाली एक सर्वोत्तम साधन संपन्न इकाई के रूप में देखा जाता है। यानी कि मूल परिवार जो होता है औद्योगिक समाज में, यानी कि मॉडर्न आज के समाज की आवश्यकता पूरे करने वाले एक सर्वोत्तम साधन, यानी कि जो मूल परिवार होता है, मतलब कि एक नॉर्मल परिवार जो होता है आज के समाज में, वो एक बहुत ही अच्छा आवश्यकता, यानी कि बहुत अच्छा एक उदाहरण पेश कर सकते हैं, उदाहरण कह सकते हैं कि बहुत अच्छा है। वो अपने एक दूसरे साथ मिलजुल कर एक अपनी आपको सारी आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। ऐसे परिवार में घर का एक सदस्य बाहर से कार्य करता है तो दूसरा सदस्य घर में बैठ के अपने बच्चों की देखभाल करता है, तो ऐसे ही दोनों का बैलेंस हो जाता है। तो हमारा नेक्स्ट है विभिन्न समाज में परिवार के विभिन्न स्वरूप पाए जाते हैं, यानी कि जो विभिन्न समाज में, अलग अलग समाज में परिवार के भी विभिन्न विभिन्न स्वरूप पाए जाते हैं। ये it's a very important question, ये आता है पेपर में कि परिवार के स्वरूपों का वर्णन कीजिए, तो आप देख सकते हो। एक होता है अफ्स, यानी कि स्थान के आधार आधार पर, आवास के आधार पर, यानी कि घर के आधार पर होता है जहाँ वो रहती हैं, तो वो दो कंडीशन, यानी कि वहाँ पर किसी दो की पावर चलती है, या फिर वो घर पिता के नाम पे होता है या फिर माता के नाम पे होता है। अगर पिता के नाम पे होता है वो पितृस्थानिक होगा, अगर माता के स्थान नाम पे होगा तो वो मातृस्थानिक होगा। ठीक है। सो हमारा अधिकार और प्रभाव के आधार पर हमारा होगा, अगर वहाँ पर किसकी पावर चलती है, किसकी ज़्यादा चलती है होता है, तो वहाँ पर हमारा प्रतिसत्तात्मक या फिर और माता की मातृसत्तात्मक।
ये होगा। अगर वहाँ पर वंश के आधार पर, वंश के आधार पर होगा, जैसे कि पितृवंशीय मातृवंशीय। वंश के आधार पर मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि जैसे कि शादी के बाद लड़की अपना सरनेम एज अ जो भी उसका हस्बैंड होता है, यानी कि उसके नाम पे अपना नाम रख लेती है। बट कहीं कहीं पर लड़की अपना शादी के बाद भी सरनेम नहीं चेंज करती और वो वैसे ही रखती हैं। तो उसे कहते हैं पितृवंशीय या मातृवंशीय। अब है हमारा हमारा है महिला प्रधान घर, यानी कि महिला प्रधान घर। इट्स ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, महिला प्रधान घर से आप क्या समझते हैं, क्या आपका अभिप्राय है? तो इसमें जब पुरुष शहर क्षेत्र में चले जाते हैं तो महिलाओं को हल मतलब कि महिलाओं को ही सब कुछ काम करना पड़ता है, खेती का कार्य का प्रबंध करना पड़ता है। कई बार वे अपने परिवार का एकमात्र सहारा या फिर भरण पोषण करने वाली बन जाती हैं। ऐसे परिवार को महिला प्रधान घर कहा जाता है, महिला प्रधान घर कहा जाता है। उदाहरण के लिए आप दे सकते हैं, उत्तरी उत्तरी आंध्र प्रदेश में कोमल जनजाति समुदाय में जो है वो एक महिला प्रधान घर का एक जीता जागता उदाहरण है। उन्होंने उनके मतलब कि उन्होंने अपने आप मतलब कि अकेले रह के अपने घर को बहुत ही अच्छे से चलाया। सो, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है परिवार लिंगवाद होता है। बिल्कुल एग्जैक्टली होता है परिवार लिंगवाद। आज भी ये विश्वास है कि लड़का वृद्ध अवस्था में अभिभावकों की सहायता करेगा और लड़की विवाह करके दूसरे घर चली जाएगी। ये सबके सबके दिमाग में ये मेंटालिटी बैठ गई है कि लड़का अगर बड़ा होगा तो वो अपने मम्मी पापा का सहारा बनेगा, देन लड़की होगी तो वो दूसरे घर चली जाएगी। इसलिए कभी कभी कहीं कहीं पर इसी सोच के चलते लड़कियों को पढ़ाया नहीं जाता, जैसे कि इस तरह लड़कियों की अपेक्षा की जाती है, इस तरह लड़कियों की अपेक्षा की जाती है। कन्या भ्रूण हत्या को बढ़ावा दिया जाता है। सन 2001 की गणना के अनुसार प्रति हजार लड़कों पर नाइन टू सेवन लड़कियाँ हैं, यानी कि एक हज़ार पे 927 लड़कियाँ पाई गई हैं। और इसमें से जो और जिनको जो और लोगों को उनको यानी कि कहीं को किसी को मार दिया गया है पैदा होने के बाद या फिर पैदा होने से पहले, कोई भी रीज़न हो सकते हैं। सो, जैसे कि लड़कियों की एक मेंटालिटी होती है कि लड़की कुछ नहीं कर सकती, लड़की को बोझ होती है और कोई कोई दहेज की वजह से उनको मार देता है।
कि ये होता है कि लड़का आगे बढ़ के हमारा वंश आगे करेगा, लड़कियों किसी काम की नहीं होती, ये सब उनको पढ़ाया भी नहीं जाता। जैसे कि समृद्ध राज्य, जैसे कि कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पर लड़कियों की संख्या एज अ लड़कों से कम है। पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र, पश्चिम उत्तर प्रदेश में हालत बहुत ही बुरी है। ठीक है, ये कुछ कुछ इलाके हैं जहाँ जहाँ लड़कियों को, लड़कियों की संख्या लड़कों से कम है। परिवार प्रत्यक्ष नातेदारी से कुछ जुड़े संबंधों से जुड़ते व्यक्ति का एक समूह है। परिवार जो प्रत्यक्ष नातेदारी यानी कि जो डायरेक्ट कनेक्शन होते जा रहे, रिलेशन होता है, उनका एक समूह होता है परिवार। परिवार भी नातेदारी संबंध व्यक्तियों के बीच के वह सूत्र होते हैं जो या तो विवाह के माध्यम से होते हैं या फिर वंश पारंपरिक परंपरा के माध्यम से रक्त संबंध को जोड़ता है। ये उन्होंने परिवार की दो कंडीशन बताई है, नातेदारी की दो कंडीशन बताई है कि हमारे जो रिलेशनशिप है, रिलेशन जो बनते हैं, या तो फिर वो खून के हो सकते हैं या फिर वो विवाह के हो सकते हैं, विवाह के द्वारा बन सकते हैं। सो, इसमें बोला है कि रक्त के माध्यम से बनने वाले नातेदारी को रक्त मूलक या फिर रक्त मूलक नातेदारी या फिर समरक्त मूलक नातेदारी कहते हैं। It's a very important question ये भी आता है कि रक्त मूलक नातेदारी का वर्णन कीजिए या फिर एक्सप्लेन कीजिए या फिर अभिप्राय कीजिए या फिर दो तरह के दो तरह के संबंधों का अध्ययन बताइए, मतलब कि का अर्थ बताइए, यानी कि दो तरह के संबंधों का वर्णन कीजिए। छोटा सा क्वेश्चन है, इट्स अ वेरी कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। रक्त के आधार पर जो हम रक्त के माध्यम से बनने वाले नातेदारी वो रक्त मूलक, और जो विवाह के माध्यम से बनने वाले नातेदारी उसे वैवाहिक रक्त, वैवाहिक नातेदारी या फिर विवाह मूलक। बहुत ही सिंपल है, विवाह मूलक कह दो या फिर वैवाहिक नातेदारी कह दो, इन दोनों से कुछ भी कह दो। ये क्वेश्चन आते हैं कि कौन से बताइए, तो आप बहुत easyway में आप बता सकते हो कि ये दो दो होते हैं। समक्ष नातेदारी किसे कहते हैं, ये फिर ये फिर वैवाहिक नातेदारी किसे कहते हैं, ये दोनों आ जाएंगे। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पर विवाह संस्था, यानी कि अब विवाह के बारे में हो जाएगा। नातेदारी इट्स अ कंप्लीट, परिवार के बारे में सब कुछ कंप्लीट। अब हम पढ़ेंगे नातेदारी, मतलब कि विवाह संस्था, विवाह का जो ग्रुप संस्था मैं एज अ कौन एज अ संस्था के रूप में हम विवाह को भी लेंगे। तो विवाह को दो व्यक्ति, स्त्री पुरुष व्यक्ति के बीच लैंगिक संबंधों की सामाजिक स्वीकृति या अनुमोदन के रूप में परिभाषित किया गया है। विवाह दो व्यक्ति स्त्री पुरुष के बीच जो संबंध होते हैं, रिलेशनशिप होते हैं, उसको समाज द्वारा स्वीकृति या अनुमोदक के रूप में परिभाषित किया गया है। ये कंडीशन है, अगर जब भी वो वैध माना जाएगा। विवाह। अब विवाह दो, विवाह के कुछ विभिन्न स्वरूप हैं, कुछ प्रकार हैं। ये भी क्वेश्चन आता है कि विवाह के पर, विवाह के प्रकारों का या फिर विवाह के स्वरूप का वर्णन कीजिए। तो ये है एक विवाह, यानी कि यह विवाह एक व्यक्ति को एक समय में एक ही साथी रखने की अनुमति देता है। एक विवाह, एक पति, एक पत्नी, that's it. बहुविवाह, ये विवाह एक व्यक्ति को एक समय में एक से अधिक साथी रखने तक की अनुमति देता है। बहुविवाह मीन्स एक से ज़्यादा, मतलब कि वो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, कोई भी एक, मतलब कि जिसे कहते हैं ना, एक एक जो आदमी होता है वो दो औरतों से शादी कर लेता है, ये उसे कह रहे हैं बहु एक से ज़्यादा की विवाह। वो दोनों कंडीशन में पॉसिबल है, वो लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकता है। अब इसके अंदर अब जो बहु विवाह में है और भी वो जैसे कि फ्लो चार्ट बता रहा है, विवाह क्या नाम, बहु विवाह के भी और भी पार्ट्स हैं, जैसे कि बहुपत्नी विवाह, बहु मीन्स एक से ज़्यादा, पत्नी विवाह यानी कि जिसमें एक ही अनेक पत्नियां, एक ही अनेक पत्नियां यानी कि एक आदमी एक पुरुष, उसकी दो, एक से अधिक स्त्री यानी कि उसकी पत्नियां। बहुपति विवाह, एक पत्नी के अनेक पति यानी कि एक आदमी के एक पत्नी, सॉरी एक पत्नी के एक लड़की के तीन, दो से या एक से अधिक पति, तो इसे कहेंगे बहु, बहुपत्नी या फिर बहुपति विवाह। इट्स ये भी एक क्वेश्चन आता है। इसके जो स्वरूप में जो ना आपको बहुत ही अलग अलग भी समझ लोगे ना तो बहुत ही इजी है, वही समझाएगा, बट आप अगर अलग अलग समझोगे, कभी कभी ये भी पूछ लेता है बहुपत्नी विवाह किसे कहते हैं, ये भी बहुपति विवाह किसे कहते हैं, एकल विवाह, हाँ एक विवाह को एकल विवाह भी कहते हैं, बहु विवाह भी कहते हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट है हमारा अंतर, अंतर विवाह। अंतर्विवाह, इस विवाह में व्यक्ति उस, उसी सांस्कृतिक समूह में विवाह करता है जिसका वह पहले से ही सदस्य होता है। उदाहरण के लिए जाति, यानी कि मतलब कि अपनी ही जाति के अंदर ही वो अंतर्विवाह, मतलब कि अपनी ही जाति के, अपनी कास्ट के अंदर ही वो विवाह करता है, उसे कहते हैं अंतर्विवाह। बाह्य विवाह, बाह्य विवाह, इस विवाह में व्यक्ति अपने समूह से बाहर विवाह करना कर, करता है। उदाहरण के लिए गोत्र, जाति या नस्ल।
तो बाहरी विवाह में अपनी मतलब कि जो व्यक्ति होता है, वो अपनी कास्ट, अपनी जाति के बाहर शादी करता है। फॉर एग्जांपल कभी कभी लव मैरिज जो होती हैं, वो कोई मतलब कि कोई कास्ट या फिर कोई गोत्र देख के नहीं होती, वो अपनी कास्ट से विवाह शादी कर लेते हैं, उसे बाहरी विवाह कहते हैं। ये भी टॉपिक आता है कि अंतर्विवाह और बाहरी विवाह में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो आप ये अंतर्विवाह जो अपनी ही जाति में, अपनी कास्ट में ही शादी करते हैं, उसे अंतर्विवाह कहते हैं। बाह्य विवाह जो अपनी कास्ट, अपनी जाति के बाहर विवाह करते हैं, उन्हें बाह्य विवाह कहते हैं। सो, हमारा नेक्स्ट है आया है टॉपिक आधुनिक समाज की अर्थव्यवस्था के अनेक महत्वपूर्ण विशेषताएँ हैं। आधुनिक समाज में क्या क्या महत्वपूर्ण विशेषता है? अत्यधिक जटिल श्रम में विभाजन। अत्यधिक जटिल श्रम में विभाजन मतलब अगर श्रम विभाजन मीन्स होता, श्रम में विभाजन मतलब कि सबको अलग अलग कार्य यानी कि कुछ भी काम करने की बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कि तुम कुछ भी काम कर सकते हो, तुम्हारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है कि तुम जो भी काम कर सकते हो, वो बिजनेसमैन का हो, कढ़ाई का हो, मीन्स दर्जी हो, या फिर या फिर कड़ा, या फिर लोहार लोहार का हो, दुकानदार की बिजनेस मतलब एक परचून की दुकान जो कर सकते हो वो भी कर सकते हो, एक्सेट्रा कुछ भी काम कर सकते हो। कार्य के स्थान में परिवर्तन, यानी कार्य के स्थान में परिवर्तन मतलब कि अगर तुम्हारा मन चाहे आप किसी भी काम को कहीं पे भी कंटिन्यू कर सकते हो, ये है कार्य के स्थान में परिवर्तन। पूंजीपति उद्योगपति के कारखाने, पूंजीपति उद्योगपति के कारखाने मीन्स पूंजीपति जो होते हैं उनके कारखाने होने लगे, उनके उद्योगपति के कारखाने होने लगे, उसमें लोग काम करने लगे, जिससे उनकी जो वो बढ़ गया और लोग वहाँ पर काम करने लगे, उससे उनको फायदा हुआ लोगों को भी और उनको भी। विशिष्ट कार्य के अनुसार वेतन, यानी कि जिस जिस अकॉर्डिंग तुम काम करोगे उसी अकॉर्डिंग तुम्हें वेतन मिलेगा। अगर तुम मतलब कि हार्ड वर्क काम करोगे, कुछ मेहनत का काम करोगे तुम्हें उसके ज़्यादा पैसे मिलेंगे, अगर कुछ कम काम करोगे तो उसके कम पैसे मिलेंगे, दैट्स इट. प्रबंधन द्वारा कार्यों का निरीक्षण, यानी कि कुछ एक अच्छे से मैनेजमेंट, बिल्कुल सिस्टमैटिक तरीकों से काम होने लगा, उसका निरीक्षण होने लगा उसके द्वारा कि कुछ काम सही हो रहा है या कुछ गलत हो रहा है। श्रमिक की उत्पादकता बढ़ाना और अनुशासन बनाए रखना, जैसे कि यही हो रहा निरीक्षण, यानी कि हर काम सिस्टमैटिक तरीके से होने लगा तो हमें जो श्रमिक है यानी कि जो मजदूर है उसकी उत्पादक क्षमता को बढ़ाना और उसे अनुशासन यानी कि डिसिप्लिन में भी बनाए रखना। पारस्परिक अर्थव्यवस्था का असीमित विस्तार, यानी कि जो अर्थव्यवस्था यानी कि पैसे जो होते हैं अर्थव्यवस्था को उसको, उसका जो विस्तार है उसको खोल देना, उसका उसका आकार और बड़ा कर देना, जिसके द्वारा लोगों की भी है और मदद मिलने लगे, लोगों के पास और भी पैसे आने लगे। तो ये बोल रहे हैं उसकी विस्तार करना। फिर है कार्य रूपांतरण, यानी कि कार्य का रूपांतरण मतलब कि कार्य को जैसे कि एज अ ट्रांसफ़र, अब तुम कार्य बदल सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, जहाँ तुम्हारी मर्ज़ी वो कर सकते हो तुम। औद्योगिक प्रक्रिया सरल संकर संक्रियाओं में विभाजित, यानी कि सॉरी मुझसे बोला नहीं जा रहे हैं। औद्योगिक औद्योगिक प्रक्रिया सरल संक्रियाओं में विभाजित, यानी कि जो औद्योगिक प्रक्रिया होती हैं वो सरल संक्रियाओं में विभाजित हो जाती हैं, अलग हो जाती हैं। थोक उत्पादन के लिए थोक बाजार की आवश्यकता, यानी कि अगर थोक मतलब की होता है यहाँ पर, जैसे कि अगर तुम्हें ज़्यादा मटेरियल चाहिए तो तुम एक बड़ी सी दुकान में जाओ जहाँ पर वो सब चीज़ अवेलेबल हो, जहाँ से तुम्हें एक तो कम पैसों में मिले वो चीज़ और ऊपर से आपका टाइम में भी बचे और वो आपको अच्छे मिल जाए और एक ही दुकान से आपको मिले, ठीक है। उसे कहेंगे थोक की दुकान, जहाँ पर बहुत सारी सब चीज़ वैरायटी हो और तुम बहुत सारा सामान लो जिसमें तुम्हें और वो वहाँ पर डिस्काउंट भी मिल जाए। तो है उत्पादन की प्रक्रिया में नव नव परिवर्तन, स्वचालित उत्पादन की करवाना और निर्माण करना, यानी कि जो उत्पादन की प्रक्रिया में नयापन, नए परिवर्तन, यानी कि अलग अलग चीज़ों का परिवर्तन होना, यानी कि नई चीज़ मशीनें आना, सिस्टमेटिक तरीक़ों से काम करना और निरीक्षण करना, वेतन बढ़ाना, ये सब परिवर्तन आने लगे। स्वचालित उत्पादन यानी कि जो खुद से चलने लगे उत्पादन, वो का उसका निर्माण करने लगे। उदार उत्पादन और कार्य विकेंद्रीकरण, उदार उत्पादन और कार्य विकेंद्रीकरण भी होने लगा। अब हमारा आएगा राजनीतिक राजनीतिक संस्थाओं को सरोकार समाज के दो महत्वपूर्ण पहलू बताइए, यानी कि जो राजनीतिक एज ए पॉलिटिकल जो संस्थाएँ होती हैं, जो समाज के दो महत्वपूर्ण उनके उन्हें सरोकार करते हैं, उनके दो पहलू बताइए। सॉरी, पहले है हमारा शक्ति। शक्ति व्यक्ति का समूह द्वारा दूसरे के विरोध करने के बावजूद अपनी इच्छा पूरी करने की योग्यता है। शक्ति क्या होती है? व्यक्ति का समूह, यानी कि मतलब कि किसी भी, अगर तुम्हारे पास शक्ति होगी, तुम्हारे पास शक्ति होगी तो तुम किसी को दूसरे का विरोध कर सकते हो बिना किसी डरे, बिना किसी उसके, है ना, तुम बल लगा सकते हो अपनी इच्छा के अनुसार, तो उसे हम शक्ति कहेंगे। सत्ता, सत्ता, शक्ति का उपयोग सत्ता के माध्यम से ही किया जाता है। जो शक्ति का जो उपयोग होता है वो सत्ता के माध्यम से किया जाता है। बट सत्ता शक्ति का वह रूप है जिसे वैध होने के रूप में स्वीकार किया जाता है। यानी कि जो सत्ता होती है उसको एक अथॉरिटी के द्वारा, यानी कि उसे वैध प्रूफ किया जाता है, लीगल प्रूफ किया जाता है कि हाँ तुम्हें ये सत्ता दी जाती है। एक एग्रीमेंट दिया, मतलब कि एक एग्रीमेंट होता है कि हाँ तुम्हें इस पोस्ट के वजह से, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक नेता ले लो, उसके पास सत्ता है, सत्ता है तो ऑटोमेटिकली आप उसके पास शक्ति भी आ गई है, तो ठीक है, शक्ति के शक्ति का ही माध्यम से ही सत्ता होती है। वो अपनी शक्ति का प्रयोग सत्ता से कर सकता है, सत्ता उसे मिली हुई है, किसके द्वारा, वो एक नेता है इसीलिए वो सत्ता मिली हुई है। वो जो शक्ति होती है, जैसे कोई बुरे काम करता है उसे रोक लगा सकता है कि तुम बुरे काम मत करो, और मतलब कि हर किसी को, किसी को न्याय दिला सकता है। ऐसे शक्ति कोई बुरे काम करता है उस पर रोक लगा सकता है, उस पर कानूनी कार्यवाही करवा सकता है अपनी सत्ता के अकॉर्डिंग, उसे कहते हैं सत्ता। अब राज्यविहीन समाज, ये भी एक क्वेश्चन आता है, इम्पोर्टेंट है। राज्यविहीन समाज क्या होता है या फिर उसका तात्पर्य बताइए, या फिर उससे आप क्या समझते हैं। राज्यविहीन समाज ऐसा समाज जिसमें सरकार की अनौपचारिक संस्थाओं का अभाव हो, यानी कि जो राज्यविहीन समाज में क्या होता है, जिसमें सरकारी संस्थाओं का अभाव हो, मतलब कि वहाँ पर सिस्टमेटिक कोई भी काम ढंग से नहीं हो रहा हो, वो अपने कार्यों को, अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहे हैं, उसे कहेंगे राज्यविहीन समाज। प्रजा की जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व नहीं कर रहे हैं, उनकी कोई बात नहीं मान रहे, तो उसे हम राज्यविहीन समाज कहेंगे। अब आएगा हमारा राज्य की संकल्प संकल्पना। राज्य वह विद्यमान होता है जहां सरकार का एक राजनीतिक तंत्र एक निश्चित क्षेत्र पर शासन करता है। ये एक बेसिकली है जहां सरकार एक राजनीतिक तंत्र, मतलब कि सरकार आ, ये एक बहुत, जैसे कि हमारे मोदी जी हैं, उनको एक वो दिया गया है, एक क्षेत्र दिया गया है दिल्ली, वो पूरे उस पर शासन कर सकते हैं। बिहार के अलग हैं, बिहार के अलग है और महाराष्ट्र के अलग है, ऐसे ही वो होता है, हर किसी को एक क्षेत्र दिया जाता है जिस पे वो शासन करते हैं। फिर है हमारा आधुनिक राज्य प्रभु सत्ता, नागरिकता एवं और अवसर राष्ट्रवादी विचारों द्वारा परिभाषित कीजिए, उनकी हमें डेफिनेशन बतानी है। ये क्वेश्चन आ जाता है आधुनिक समाज, ये पूरा ऐसे ही आता है या फिर आप इसे टुकड़ों में भी आ जाएगा कि आधुनिक राज्य प्रभुसत्ता क्या होती है, नागरिकता क्या होती है, ये सब आता है। तो बेसिकली प्रभुसत्ता क्या होती है, प्रभुसत्ता प्रभुसत्ता का अभिप्राय एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र पर एक राज्य के अभिविदाओं शासन से, यानी कि वही है प्रभुसत्ता, मतलब कि तुम्हें एक क्षेत्र दिया जाता है, उस पर तुम्हें शासन करना है, उस पर आपको अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना है, अपने जो भी नियम कानून है उनको उसी क्षेत्र में जारी रखने हैं, इसे कहेंगे हम प्रभु सत्ता। अब है हमारा नागरिकता के अधिकार, यानी कि नागरिकता के क्या-क्या अधिकार होते हैं। नागरिकता के क्या-क्या अधिकार होते हैं? भरण और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार होता है। नागरिकता मतलब कि जो उसके राइट्स होते हैं नागरिक के, एक जो नागरिक के क्या-क्या अधिकार हो सकते हैं, वो भरण यानी कि वो अपना धर्म खुद चुन सकता है, उसे अपने धर्म को चुनने की एक स्वतंत्रता होती है, कोई इस पे कोई ज़बरदस्ती से उसका धर्म उस नहीं चुनवा सकता। अब फिर हमारा आएगा राजनीतिक क्या द्वारा, यानी कि अधिकार, यानी कि चुनाव में शामिल होने का अधिकार, यानी कि हर व्यक्ति को चुनाव देने का अधिकार होता है, कोई उससे ये अधिकार नहीं छीन सकता। ये राजनीतिक द्वारा यानी राजनीतिक अधिकार हैं उसके। अब हमारा आएगा सामाजिक अधिकार, स्वास्थ्य लाभ, सामाजिक कल्याण, बेरोजगारी भत्ता, न्यूनतम बेरोजगारी निर्धारण करने का अधिकार, यानी कि जो भी सामाजिक अधिकार हैं, जिनकी आवश्यकताएँ होती हैं, जिनको आवश्यकता होती है, वो स्वास्थ्य लाभ यानी कि फ्री, फ्री मेडिकल का लाभ उठा सकते हैं, राज्य कल्याण कोई भी स्कीम होती है उसका लाभ उठा सकते हैं, बेरोज़गारी भत्ता ले सकते हैं, जिनके पास बेरोज़गार होते हैं उनका एक मेंबर को भत्ता दिया जाता है, न्यूनतम मतलब कि एक न्यूनतम बेरोज़गारी निर्धारण करने का अधिकार, ये सब सामाजिक अधिकार में आता है। अब हमारा आएगा धर्म। इमामिल दुखीम के अनुसार धर्म पवित्र वस्तु से संबंधित अनेक विश्वासों, अनेक विश्वास और व्यवहार की एक ऐसी संगठन व्यवस्था है जो व्यक्ति को एक नैतिक समुदाय की भावना में बांटती है, जो उसी प्रकार विश्वास और व्यवहारों को अभिव्यक्त करता है। मतलब कि ईमेल दुख इमाइल दुख दुखीम के अनुसार जो धर्म है एक पवित्र वस्तु है, एक पवित्र वस्तु है से संबंधित है अनेक विश्वास और व्यवहार इसमें जो इंक्लूडेड एक ऐसी व्यवस्था है ये ठीक है? जो उसी के द्वारा, उसी के अकॉर्डिंग फिर उसके नैतिक जो नैतिक मूल्य उससे जुड़े हुए होते हैं व्यक्ति के, और वो उसी को ही प्रदर्शन यानी कि अभिव्यक्त करता है लोगों के सामने। अब ये बोल रहे हैं कि सभी धर्मों की जो विशेषताएँ होती हैं वो समान होती हैं या नहीं? तो हाँ, बेसिकली बिल्कुल एग्जैक्टली सभी धर्म की जो सम, विशेषताएँ होती हैं वो समान होती हैं। प्रतीक, प्रतीकों का समुच्चय, श्रद्धा या सम्मान की भावना बिल्कुल समान होती है। विभिन्न प्रकार का भोजन करना, अभी मैं बताती हूँ। अनुष्ठान या समारोह, सभी के जो पूजा करते हैं, सभी के समारोह होते हैं, सबके हर धर्म में ये होते हैं। विश्वासकर्ताओं का एक समुदाय, यानी कि हर धर्म में विश्वासकर्ता होते हैं, मतलब कि वो अपने अपने धर्म को के मानते हैं, सब में विश्वास रखते हैं, विश्वासकर्ताओं का एक समुदाय। धर्म के साथ संबंध अनुष्ठान विधि की होते हैं, यानी कि जो मतलब कि धर्म के साथ संबंध जो है ना अनुष्ठानिक होते हैं, यानी कि पूजा पाठ से रिलेटेड होते हैं, उनके जो भी वो संबंध होते हैं। तो सभी का मतलब कि जो मीन है वो बिल्कुल एग्जैक्टली है, बट उनके अंदर बस उनके जो पह मतलब कि खाना खाने का तरीका, प्रार्थना करने का तरीका, गुणगान करने का तरीका, भजन करने का तरीका, उपवास करने का तरीका, बस सबका अलग अलग तरीका है, बट मीन सेम है, मीन सेम है सबका करने का तरीका जो है। तो अब हमारा है सामाजिक शक्तियाँ हमेशा और अनिवार्य अनिवार्य हैं, ये पूछते हैं कि जो सामाजिक शक्तियाँ हैं वो हमेशा के लिए अनिवार्य, मतलब कि हमेशा अनिवार्य होती हैं, ज़रूरी है। धार्मिक संस्थाओं को प्रभावित करती हैं, धार्मिक संस्थाएँ लोगों को प्रभावित करती हैं। धार्मिक अनुष्ठान प्राय व्यक्ति द्वारा अपने दैनिक जीवन के लिए किए जाते हैं। जो मतलब कि धार्मिक जो पूजा होती है, पूजा पाठ, नमाज होती है, गुरुद्वारे में जो प्रेयर कर मतलब कि चर्च में प्रेयर करते हैं, गुरुद्वारे में भी माथा टेकते हैं, तो वो उनकी दैनिक जीवन की एक काम है। वो पूजा करते हैं, वो दुआ मांगते हैं, वो एक उनका दिन का दिन मतलब कि दैनिक जीवन का एक कार्य से जुड़ चुका है। जो कि जो धर्म एक पवित्र क्षेत्र है, धर्म बहुत पवित्र है, जो बात सबके सम, जो सब जो सब में समान कही गई है, सब धर्म एक हैं, सब में समान कही गई, सब में श्रद्धा होती है, सबके अलग अलग पवित्र स्थान होते हैं, स्थिति की पहचान और उनके प्रति सम्मान की भावना सबकी सच्ची होती है, सबकी एक होती है, बट उनके रहने सहने का, उनके प्रार्थना करने का, उनके गुणगान करने का, उपवास रखने का, फिर भोजन का, बस सबका वो जो करने का जो तरीका है वो अलग होता है, बट जो वो मतलब कि बट जिसके लिए वो करते हैं वो एक ही के लिए करते हैं, सभी के लिए, मतलब कि हर धर्म समान होते हैं, बस उनका जताने का तरीका अलग अलग होता है। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन, लास्ट टॉपिक है, ये ख़त्म होने वाला है। तो ये है हमारा शिक्षा। शिक्षा है हमारा लास्ट टॉपिक। इसमें है शिक्षा संपूर्ण जीवन चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें सीखने की औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रकार की संस्था शामिल होती हैं। शिक्षा जो होती है हमारी जीवन चलने वाली प्रक्रिया है। इसको हम कब, हम किसी भी एज में जीवन भर चल सकते हैं। जैसे कि डॉक्टर की पढ़ाई होती है वो जीवन भर चलने वाली एक प्रक्रिया है। और भी जैसे कि बच्चा मतलब कि जहाँ जब भी तुम पढ़ना चाहो तुम पढ़ सकते हो। मैंने तो डॉक्टर का एग्जाम्पल दिया है, ऐसा कुछ और भी है जो, जो कि हम औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रकार की संस्था शामिल हैं शिक्षा में। जैसे कि औपचारिक अनौपचारिक में हमारी आ जाएंगी, जैसे अनौपचारिक में आएंगी जैसे कि घर, पड़ोस, पार्क या फिर समाज, इनसे हम कुछ भी कुछ ना कुछ सीखते हैं, उनसे कुछ ग्रहण करते हैं। और औपचारिक में आ जाएगी हमारी स्कूल कॉलेज, जो मतलब स्कूल कॉलेज आ जाएगा, ट्यूशन नहीं ट्यूशन नहीं आएगा, स्कूल कॉलेज और क्या आएगा आप मुझे बताइएगा। शिक्षा स्तरीकरण के मुख्य अभिकर्ताओं के रूप में कार्य करती हैं। जो शिक्षा जो होती है स्तरीकरण, मैंने अपने फर्स्ट सेकंड चैप्टर में स्तरीकरण अच्छे से एक्सप्लेन किया है, I hope वो आप देखिए तो आपको स्तरीकरण का भी मतलब समझ में आएगा। मेक श्योर आप मेरी प्रीवियस वीडियो प्लीज़ देखिए और ज़रूर से लाइक भी कीजिए। तो इसमें क्या बोला है, मुख्य अभिकर्ताओं के रूप में कार्य करती हैं। सारी शिक्षाएं जो होती हैं वो बटी हुई होती हैं, सबका महत्व अलग अलग होता है, वो, वो उसी के अकॉर्डिंग अभिकर्ता यानी कि उसी के अकॉर्डिंग वो व्यवहार करती हैं। सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि के आधार पर विभिन्न प्रकार के विद्यालय में की जाती है। सामाजिक आर्थिक जो मतलब कि जो पढ़ाई होती है वो हर प्रधार हर मतलब कि सामाजिक भी मतलब कि सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि यानी कि पैसे जो मतलब कि कोई गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाता है, कोई प्राइवेट में स्कूल में पढ़ाता है, सबकी विद्यालय विभिन्न प्रकार के होते हैं, जिसकी जो मर्जी वो वहाँ पढ़ा, जिसके लिए जो भी सूटेबल है वो अपनी शिक्षा वहाँ पर जारी रख सकता है। विद-, विद्यालय शिक्षा संबद्ध और सामान्य, सामान्य के बीच विद्यमान भेदों को और अधिक गहरा करती है। यानी कि जो शिक्षा शक्ति होती है वो लोगों के बीच में मतभेद, अधिक संबंध गहरे, अच्छाई की भावना से शिक्षा जो होती है लोगों के अंदर अच्छाई पैदा करती है। ये होती है शिक्षा का एक मोटिव, यानी कि उनके अंदर जो मेंटलिटी होती है, रूढ़िवाद सोच जो होती है, उनको जो जिनकी होती है उनकी बिल्कुल से उन्हें बताना कि आजकल ये हो रहा है तो आप रूढ़िवादी सोच छोड़ दीजिए, लड़कियों को आगे बढ़ाइए, पढ़ाइए, ये सब शिक्षा में बताते हैं। लोग पढ़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे, समाज का कल्याण होगा, इसी के लिए शिक्षा। विशेष अधिकार प्राप्त विद्यालयों में जाने वाले बच्चों को आत्मविश्वास आ जाता है, यानी कि जो विशेष अधिकार प्राप्त मतलब कि जो स्कूल में जाते हैं बच्चे, उसके अंदर आत्मविश्वास डेवलप हो जाता है कंपैरिजन एज कंपैरिजन जो नहीं जाते हैं उनके अंदर झिझकपन होता है, वो कुछ अपनी बात कहने से डरते हैं, उन्हें कुछ मतलब कि डर लगता है कि मैं जो भी कुछ कहूँगा क्या पता वो सामने वाले को बुरा लगे या नहीं लगे, इसलिए वो कुछ नहीं कहते। और जो पढ़ने जाते हैं स्कूल, वो हर हर मतलब कि हर फेस को, हर जोन को अपने फेसअप करते हैं, देन वो फिर उसके अकॉर्डिंग तैयार रहते हैं, प्रिपेयर रहते हैं, जिसके कारण उनके अंदर आत्मविश्वास बढ़ता है। ऐसे अनेक बच्चे हैं जो विद्यालय नहीं जा सकते या विद्यालय जाने भी जाने बीच में ही छोड़ देते हैं। ऐसे अनेक बच्चे होते हैं जो विद्यालय जा नहीं जा पाते, वो उनका कोई भी कारण हो सकता है, पैसों के रिलेटेड, आर्थिक स्थिति के कारण, या फिर कोई पढ़ाना नहीं चाहता, या फिर किसी बीमारी के कारण वो पैसे मतलब कि स्कूल नहीं जा पाते या फिर छोड़ देते हैं। मेक श्योर आपको ये मेरा चैप्टर समझ में आएगा। अगर समझ में आया तो please like share and comment ज़रूर कीजिएगा। तो जब तक के लिए ठीक है, बाय बाय।